तो दोस्तों आप लोगों के वीडियो पे थोड़ा बहुत व्यूज भी नहीं आ रहे हैं, इस वजह से आप सबके चैनल पे सब्सक्राइबर भी नहीं बढ़ रहे हैं। तो आप क्या करो, अब Yt Studio में इस तरह से वीडियो को अपलोड करके छोड़ देना, फिर भाई आप कमाल देखना कैसे आपके वीडियो पे व्यूज आते हैं और आपके चैनल पे सब्सक्राइबर बढ़ते हैं। और देखो भाई मैं आपको पहले ही बता देता हूं कि जो मैं आपको बताने वाला हूं उससे डायरेक्ट नेक्स्ट लेवल का व्यूज आपके चैनल पे आना शुरू नहीं हो जाएगा। आपके वीडियो पे जितना व्यूज आ रहे हैं उससे दुगना व्यूज तो भाई आपको अब जरूर से मिलेगा। उसके लिए आप आज के इस वीडियो को पूरा जरूर से देखना, ये वीडियो आप सबके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। मैं आपको सबसे पहले प्रूफ दिखा देता हूं। मैं अपने चैनल के रिसेंट के इस दो वीडियो को Yt Studio में ये ट्रिक लगा के अपलोड नहीं किया था, इस वजह से इस दोनों वीडियो पे व्यूज जरा सा भी नहीं आए हैं। एक वीडियो पे 215 व्यूज है और दूसरे वीडियो पे एक सौ सड़सठ व्यूज है, जो कि बहुत कम व्यूज है मेरे बाकी वीडियो के व्यूज के मुकाबले से। अब मैं आपको दिखा देता हूं कि मैं जब Yt Studio में ये ट्रिक लगा के अपलोड करता हूं तो मेरे को कितना ज़्यादा इससे फ़ायदा होता है, सब्सक्राइबर और व्यूज भी मेरे को यहाँ पे बहुत ज़्यादा मिलते हैं। जैसे कि आप सब देख सकते हैं इस वीडियो पे 1200 से ज़्यादा व्यूज है, तो मैं इस वीडियो पे क्लिक कर देता हूँ। क्लिक कर देने के बाद मैं जाता हूँ इस वीडियो के एनालिटिक्स में, उसके बाद मैं क्लिक कर देता हूँ रीच पे, तो आप सब देख सकते हैं यूट्यूब सर्च से सबसे ज़्यादा व्यूज आए हैं। अब मैं आपको कोई और वीडियो को सिलेक्ट करके दिखा देता हूँ। जाता हूँ मैं इस वीडियो का भी एनालिटिक्स में, तो आप सब देख सकते हैं यूट्यूब सर्च से सबसे ज़्यादा व्यूज आए हैं। इसी तरह से मैं जो जो वीडियो को Yt Studio में ये ट्रिक लगा के अपलोड करता हूँ, मेरा वो हर वीडियो पे सबसे ज़्यादा व्यूज आते हैं। देख सकते हो इस वीडियो पे भी यूट्यूब सर्च से सबसे ज़्यादा व्यूज आए हैं। तो इसी तरह से अब आप सबका भी वीडियो YouTube search में जाएगा, नए नए लोगों के पास आपका वीडियो जाएगा, जिससे आपके चैनल पे नए नए लोग आएंगे, वो आपका कंटेंट देखेंगे, फिर वो आपके चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। और जब कोई भी आपके चैनल को सब्सक्राइब करेगा तो वो आपका रियल एंड एक्टिव सब्सक्राइबर होगा, क्योंकि उसको आपके कंटेंट में इंटरेस्ट है, इस वजह से वो आपके चैनल को सब्सक्राइब किए हैं। तो आप आगे जो भी वीडियो अपलोड करोगे तो वो उस वीडियो को भी देखेगा। उसके लिए आपको आज के इस वीडियो को पूरा जरूर से देखना पड़ेगा, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाली है। तो बिना टाइम वेस्ट के चलिए subscribe kaise badhaye youtube पर वो जानते हैं बिना किसी इंट्रो के। बाय the way पिछले वीडियो में फर्स्ट कमेंट करने वाले ये है, तो मैंने इनके चैनल को अपने कम्युनिटी टैब में लगा दिया है, तो आप सब जाओ जाके सपोर्ट करो। अगर आप सभी अपने यूट्यूब चैनल को प्रमोट करवाना चाहते हैं तो मैं हर रोज शाम छह बजे वीडियो अपलोड करता हूं, आप मेरे वीडियो में फर्स्ट कमेंट कर दो। जब आप फर्स्ट कमेंट कर दोगे तो आपके भी मैं चैनल को इसी तरह से प्रमोट कर दूंगा। बाकी बात अब आते हैं subscriber kaise badhaye उसके ऊपर। तो दोस्तों Yt Studio में हम कौन सा ट्रिक लगा के अपने चैनल पे वीडियो को अपलोड करेंगे जिससे हमारे चैनल पे सब्सक्राइबर भी बढ़ेगा, साथ ही साथ थोड़ा बहुत व्यूज भी बढ़ेगा। तो वो सब बताने के लिए सबसे पहले मैं अपने मोबाइल में Yt Studio application को ओपन कर लेता हूँ। उसके बाद आपको ऊपर साइड में ये प्लस आइकन देखने को मिल जाएंगे, तो आप लोगों को करना क्या है, इस प्लस आइकन पे क्लिक कर देना है। जब आप सभी इस प्लस आइकन पर क्लिक कर दोगे उसके बाद आपको फोटोज या फिर आपको एल्बम पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आप जो वीडियो अपलोड करना चाहते हैं अपने चैनल पे, आप उस वीडियो को यहाँ पे सेलेक्ट कर लो। सेलेक्ट जब कर लोगे तो आपका वीडियो यहाँ पे इस तरह से ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको सबसे पहले ऊपर साइड में ये पेंसिल का आइकन देखने को मिल जाएंगे, तो आपको इस पे क्लिक कर देना है। जब आप इस पे क्लिक कर दोगे उसके बाद आपको मैं कहता हूं कि आप जो भी वीडियो अपलोड कर रहे हो, आप वीडियो बनाने से पहले ही आप उस वीडियो का थंबनेल यहाँ पे बना लेना, ताकि आपको ज़्यादा व्यूज मिलने की चांस बढ़ जाएंगे और आपके चैनल पे ज़्यादा सब्सक्राइबर भी आएंगे। मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ कि जब आप वीडियो अपलोड करोगे और आप वीडियो अपलोड करते टाइम ही थंबनेल लगा दोगे तो जब आपका वीडियो प्रोसेस होगा तो आपका थंबनेल भी प्रोसेस हो जाएगा और यूट्यूब के एल्गोरिथम में ये परफेक्ट एसईओ माना जाता है। इस वजह से आपको ऐसा जरूर से करना चाहिए। उसके बाद आप लोगों को करना क्या है, इस टाइटल के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और आप जो भी वीडियो में बताए हो उसके बारे में आप टाइटल में लिखो सबसे पहले। जैसे कि मैंने अपने इस वीडियो में बताया है Yt Studio सभी छोटे चैनल वाले को हर दिन में 719 सब्सक्राइबर दे रहा है, तो मैं इसी के बारे में थोड़ा शुरू में बढ़ा चढ़ा के लिखूंगा। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले टाइटल पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे मैं लिखता हूँ 719 सब्सक्राइबर रोज, या फिर आप ये लिख सकते हैं कि रोज मिलेगा 719 सब्सक्राइबर। आप अपने हिसाब से आप जो भी वीडियो में बताए होंगे आप वो लिख लेना। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे कोई सा भी एक डंडा को यूज कर लेना है। उसके बाद हमारे वीडियो का टॉपिक है कि subscriber kaise badhaye, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे subscriber kaise badhaye. उसके बाद हम दोबारा से कोई सा भी एक डंडा को यहाँ पे हम यूज कर लेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसी टॉपिक को अब हम इंग्लिश में लिखेंगे। तो इस टॉपिक का इंग्लिश होता यह है कि how to increase subscribers on youtube, तो यहाँ पे मैंने लिख लिया है। उसके बाद आप लोगों को करना क्या है, इस टाइटल को पूरा कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आप लोगों को एड डिस्क्रिप्शन का ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, तो आपको एड डिस्क्रिप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको सबसे ऊपर में यहाँ पे जो भी कॉपी किया है उसको पेस्ट कर देना है। उसके बाद आपको बैक आ जाना है। बैक आ जाने के बाद आपको यहाँ पे देखना यह है कि विजिबिलिटी में ये अनलिस्टेड पे सिलेक्ट है कि नहीं है। अगर नहीं है फिर आप विजिबिलिटी पे क्लिक करके अनलिस्टेड को सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद बैक आ जाना। बैक आ जाने के बाद आप लोगों को नीचे साइड में अपलोड का ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, तो आप लोगों को अब करना क्या है, अपलोड पे क्लिक कर देना है। जब आप अपलोड पे क्लिक कर दोगे तो आपका वीडियो अपलोड यहाँ पे होने लगेगा। उसके बाद आपको करना क्या है, जब वो पूरा वीडियो अपलोड हो जाएगा तो आपको इस वीडियो के बगल साइड में थ्री डॉट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जब क्लिक कर दोगे उसके बाद आप लोगों को एडिट पे क्लिक कर देना है। एडिट पे क्लिक कर देने के बाद आपको नीचे साइड में मोर ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, तो आपको इस पे क्लिक कर देना है। जब आप क्लिक कर दोगे उसके बाद आपको यहाँ पे एड टैग्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, तो आप इस पे क्लिक कर देना और आपके YouTube channel का जो भी नाम है सबसे पहले आप अपने YouTube channel का नाम यहाँ पे लिख लो और अपने चैनल के नाम का टैग यहाँ पे लगा लो। उसके बाद जो टाइटल में आपने पहला कीवर्ड को यूज किया है, जैसे कि मैंने किया है subscriber kaise badhaye, तो आपको वही कीवर्ड को यहाँ पे भी लिख लेना है। और आपको ध्यान देना यह है कि पूरा कीवर्ड स्मॉल लेटर में होना चाहिए, हर लेटर स्मॉल लेटर में होना चाहिए। उसके बाद अगला कीवर्ड जो भी होगा वो कीवर्ड आपको यहाँ पे लिख लेना है। तो अगला कीवर्ड था how to increase subscribers on youtube, तो मैंने यहाँ पे लिख लिया है। उसके बाद आपको बैक आना है। बैक आने के बाद आप लोगों को डिस्क्रिप्शन पे क्लिक कर देना है। जब आप सब डिस्क्रिप्शन पे क्लिक कर दोगे उसके बाद आप थोड़ा सा स्पेस लेके नीचे आ जाना। उसके बाद आप यहाँ पे your queries solve in this video, या फिर आप ये लिख देना कि रिलेटेड कीवर्ड। उसके बाद जो भी आपने टैग में कीवर्ड लगाया है, यानी कि जो भी टाइटल में आपने कीवर्ड दिया होगा उसी को आपने टैग में भी लगाए होंगे, तो आपको उसी कीवर्ड को यहाँ पे लिख लेना है। जैसे कि subscriber kaise badhaye, how to increase subscribers on youtube, ये मैंने लिख दिया है जो मैंने वीडियो के टाइटल में और टैग में लिखा है। उसके बाद आपको करना क्या है, बैक आना है। बैक आने के बाद आप लोगों को ऊपर साइड में सेव का ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, तो आप लोगों को सेव पे क्लिक कर देना है। सेव पे क्लिक कर देने के बाद अब आप लोगों को पूरा बैक आ जाना है। जब आप पूरा बैक आ जाओगे उसके बाद आप लोगों को अपने मोबाइल में YouTube application को ओपन करना है और YouTube application को ओपन करने के बाद आप लोगों को सर्च आइकन पर क्लिक कर देना है और आपको यहाँ पे सर्च करना है subscriber kaise badhaye। यहाँ पे मैंने बोल ही दिया है, तो आप लिख देना कि subscriber kaise badhaye। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे करना क्या है, जो सर्च किया है उस पर क्लिक कर देना। उसके बाद यहाँ पे काफ़ी सारा कीवर्ड आ जाएंगे, तो आप एक एक करके सभी कीवर्ड को आप अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिखो और अपने वीडियो के टैग में लिखो, क्योंकि यहाँ पे वही सारा कीवर्ड आ रहे हैं जो YouTube पे सबसे ज़्यादा रैंक करते हैं। तो दोस्तों आप सबको जो मैंने करने के लिए बोला है, जिस तरह से आपको वीडियो अपलोड करनी है अब Yt Studio से आप उसी तरह से वीडियो को अपलोड करो, फिर देखना आपका वीडियो कैसे YouTube search में जाता है, आपका वीडियो नए नए लोगों के पास पहुंचेगा, तो आपको व्यूज भी मिलेगा, आपको सब्सक्राइबर भी मिलेगा। यह वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल हुआ होगा, तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को आप बहुत ज़्यादा लोगों के पास शेयर कर दीजिएगा, ताकि वो भी अपने वीडियो पे व्यूज और अपने चैनल पे सब्सक्राइबर बढ़ा सके। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना एंड देखते रहिए RJ Tech 2M।